CBSE class 10, term 2, आपके subjective pattern में होंगे और इससे पहले जो हमारा term 1 का exam था वो objective pattern में था objective pattern और subjective pattern में वास difference है subjective pattern में आपको pen paper लेके practice करने की जरूरत है, हर एक question को step by step solve करने की जरूरत है इससे पहले हमने जितने भी classes कर रहे थे, वो सारे online थे, videos देखने के हमें आदत हो गई है तो हमें हमारा लिखने का practice कहीं न कहीं छूट गया है तो अब आप अपने term 2 में best performance देने के लिए pen paper mode में आप practice करना start कर दे ताकि हम बहतर से बहतर marks score कर सके